वेलकम टू माई यूटूब चैनल पेपर एकार आई एम गोएंग टू डिसकस सम इंपोर्टेंट कॉश्चन ऑप चैप्टर मैट्रिक्स 12th क्लास cvac स्टू करते हैं सरे छुका करों ना है कहें अच्छे पोजिशन इंपोजिट कर चूएं लेकिन उससे पाहले सब्से सामने आप देख पारे होंगे इस स्क्रीर मेर वहरा हूं यह लगाना पड़ा मुझे आज इसलिए लगाना पड़ा कि बहुत एक मेट की घड़ना आपको बताते हैं एक इस्टुडेंट मेरे कॉंटेक्ट का जो IITJE की प्रिपरेशन कर रहा था उसके फैमली बालों ने बड़ी महनस से और बहुत अरेंजमेंट करने के बाद है उसका फर्स्ट इस्टॉन में जो एक पे किया लेकिन उसके कि एक डूटेश्ट हुए पढ़ने में अच्छा है कई सारे जब उसके एक डूटेश्ट वे उसकी रैंकिंग कम आई उसकी अगर आप अच्छा नहीं करेंगे तो हमारे कंट्री का क्या होगा हमारे देश के आप भविस्थ हैं इसलिए हम बहतर करने की कोशिस करते रहेंगे आप लोगों के लिए बहुत अच्छे च्छे वीडियो लेकर के आते रहेंगे लेकिन उससे पहले आप देख लिए जो उस हार मत मानों सफल होने में समय लगते हम चोटी एक चोटी फच्छी में परेषान हो जाते है और गिवयुक्त कर देते हैं बहुत गलत है घ Iraq नहीं करना बच्चो पर भंड़ो आको good chance मिला है आपको golden chance मिलाइए आपके parents इतने अच्छे हैं जो आपको किसी भी तरीके से अरेंज करके आपकी फी को जो है पे करते हैं और आपको पढ़ाते हैं ठीक ना तो बच्चो गिब अप नहीं करो आप देख सकते हैं कि Microsoft को 6 साल लगे IBM का contact लेने में 5 साल लगे पब्लिक होने में ठीक ना Google को 8 साल लगे पब्लिक होने में उसके बाद में इस्टीव जॉप्स को 20 साल लगे हम लोग क्या करते हैं एक दो चांस नहीं होता तो दिवब कर देते हैं जाओ रहने तो नहीं करेंगे अरे क्यों परिशान हो रहे हो आप देख सकते हो बिल्कुल जितनी बड़ी बड़ी कंपनिया हैं आपके हाथ में फोन्स हैं आप देख बहुत प्रोड़क्ट आते हैं इनकी कंपनियों के तो क्या होता है कि यह लोग एक दिन में सकसेस नहीं हुए बड़ी मेहनत करी आप आप देखते हैं कि जैसे कोई भी बच्चा छोटा होता है हमारे पाइंस अपना आप सपना देेखते हो इसमते हें जब आम पर पहुंशते हैं जब आम मेहनत करने के ठायम पर होते हैं तो उस समय अगर उस समय अगर सपने को सपना देखते रहे तो फिर वो सपना पूरा होने वाला नहीं है आप एक प्लानिंग के साथ करिए एक प्लान मनाईए अपना और उसी के अगोटिंग काम करिए तो आप सब्सक्राइब तो आपको पसंद आया होगा चलिए आज हम लोग मैट्रिक्स के बहुत इंपोर्टेंट्ट कॉश्चांश करने वाले हैं ठीक ना ओब्जेक्टिप इस पहला कोश्चा बहुत आसान है बहुत सारे इस्टुएंट को बड़ा परेशान हो गया कि क्या चरा सा कोश्चन दे रिया नहीं आगे और भी कोश्चन आने वाले परेशान सब की लि नंबर आफ पॉलंस के लिए 123 इसका और कितना हो गया फॉस्त ही होगया लिए टीन होगे भी पिता नंबर आफ एलिमेंट्स विए ही कि नमबर आप elements कि नमबर आफ elements कितने क्यों सिंख्वर अ Nós और की पिम्ल्टिप्ना घराते हैं तो नमबर आफ elements अम को मिल जाते हैं और आज आप दा जाए कि आप valley हम जाए कि आप से का जाए इसमें 11.2 वन आ आपको क्या जाएगा जो इंदर सेक्शन करेगा वही इलेमेंट हो जाएगा तो इसमें बहुत सारे अब इस तरीके से बढा सकते हैं ठीक हो प्याइब कि आसे समझ में आए होगा चलिए नेक्स क्वेशन नेक्स क्वेशन आप से कहा गया इनोंने बोला एक मिन्ट बच्चो इन्हें का कि इप Somete है जिसमें 18 Elements है आप पसेबल और कि इसके पॉसिबल हो सकते हैं तो आपको बताएon कि जब हम लोग क्या करते हैं आपको पहले बता दिया गया कि 18 करना है कि दोनों की multiply करें तो हम ऐसा 18 हमको मिलता रहा है तो हम लोग कैसे लिख सकते हैं अगर हम में क्या रहा है 18 आ रहा है आप देख पा रहे होंगा कितने ओडर है दो अडर ही हो गया और आपका 6 तो इसका मतलब है 1 2 3 4 5 6 इसके लाभा कोई भी पॉसिबल नहीं हो पायागा इसका मतलब नमबर आप पॉसिबल और कितने हो जाएंगे बटा सिक्स हो जाएं तो हम 18 elements को ले अब मैट्रिक्स को जो ऑडर है वो कितना है 3 x 3 है कूज element अरे बहुत आसान है इसका मतलब है कि आई की जहां पर आई यह बहां पर हम 3 को सब्सिट्यूट कर देंगे और जे की जगे पर हम क्या करना होगा टू को सब्सिट्यूट करना होगा तो इसका मतलब यह आजाएगा तो यह अब जिसकार माइनस 2 स्कॉएर दिसस नाइन माइनस 4 फाइनली वीचेट दा एलिमेंट ए थ्री 2 इस फाइड तो आपको जैसे इसी इसी पूस्ट ले जाता है कि आप क्या बताना है आपको जैसे कह दिया जाता ए थ्री थ्री बताओ ए ठी त्री कितना आता जी रो ने मतलब सेकेंड कॉलम को जो एलिमेंट है उसको बताना है तो इसका मतला है अपका आंसर पैटना लुत डिर इसका अपके वह तो यह स्कुर्ण तो फाइनली कितना जाएगा आपका थ्री हो जाएगा तो टोटल नमबर आप पॉसबल मेटरिस अरी वाँ वाँ बहुत बहतरी इन क्वेश्चन आगे बहुत बजिदार क्वेश्चन आगे ऐसा क्वेश्चन तो आपके कॉम्प्रिशन में एक मिले गा पका चाहें कोई भी क मैंने आपको मेटरिक्स के जिन्होंने पहले के लेक्चर नहीं देखें वह देख लिए आपके समझ में आ जाएगा अब आप देखना पड़ता है कि बेटा नमबर आप पॉसबिल्टीज कितनी है तो नमबर आप पॉसबिल्टीज के लिए हम क्या करेंगे याप तो नमब एटनी के लिए आपको दो केस मिलेंगे या तो फिर 2 लेंगे या फिर त्व सब्स्क्राइब आप तो इसका मतलब है कि नंबर आप जो इसकी पावर में कितना है इarriveि टू और प those who need the native Neen या टो फर्वांवर नाइन आता टो एंटरी की जो पॉस्विल्टी यह तो जी यह लेंगे यह फिर लेंगे या फिर फिर लेंगे या फिर इनगे हैङ इलेंगे। तो और एलिमेंट आपके कितने हैं नाइन है तो इसका मतलब पॉस्विल्टी के लिए अगर हम लोग इसको क्या करें आपने 11th क्लास में थियोरम आप मुल्टिप्लिकेशन पढ़ा होगा उसमें हम लोग क्या करते हैं कि एक एलिवेट की अगर दो पॉस्विल्टी है और ना आपको बता दिया कि हां को सॉल्व कर सकते हैं अब जैसे ऐस मैंब इसी को थोड़ा सा छेंज कर दिया जाए-एक टोटल तो इसमें नमबर आप पॉसिबिल्टीज किती है तो इसका जो आंसर आता वो थी पावर 9 हो जाता अगर आपके जीरो 1 2 3 आपकी पॉसिबिल्टीज फोर होती ही तो आंसर फोर पावर 9 हो जाता तो बहुत इसली आप ऐसे पोजिशन को सॉल्फ कर सकते हैं ठीक है ना तो हाई कि आपके समझ में आया होगा चलिए हमने नेक्स क्लास की नेक्स कोशन की बात करते हैं यह देखो बेटा कोश्चन आपकर आ रहे हैं हालाग आपको एक मैट्रिक्स गिवेन है हमसे का आगे एटू 3 एटू 4 का जो सम है वो कितना आएगा है ना तो अगर मैं बात करूँ यहां लोग क्या लिख देंगे ना लिख देंगे उसके बात में टू 4 है इसका मतलब एक लेगिन फॉर्थ कॉलम है ना तो फॉर्थ कॉलम के लिए हो गया तो इंटर सेक्शन पे इनका में प्लस चाहिए तो इसका प्लस कितना जाएगा 15 हो जाएगा तो बहुत ही आसानी स आप देसके क्या कह रहे है लेगीन कोशन में ही रहीं के रहे है गृढ आरीट कॉलम है और सेकेंड कॉलम है उसकी पोजिशन क्या हो गई तो इसका हमारा आंसर CT a जाएगा ए थ्री टू तो आई होप कि आपके समद में आया होगा बहुत ही आसान था आप इसमें एलिमेंट सर्च करेंगे अब जैसे माल लिया ठीक है वो और भी कुछ जैसे यहां पर चीडिया होता है थुरी माइनस थुर है ना एकौन से अलिमेंट के अलोगा आप देख सकते यह चैनली कितना यह थ्री कुंसी पोजिशन पर है फॉर्स्ट फौर्थ कौलम है तो इसका आंसर केटना आ जाता है एधे बन फोर है हो जाता है तो वह आपसे कुछ भी बोच सकते हैं आप बहुत आसानी से उसका आंसर दे पाएंगे अगर concept के लिए है ठीक ना बिल्कु परेशान नहीं होना चले हम लोग आपके समय में आया होगा अब इसको देखें अब बहुत अच्छा कोशन है थोड़ा सा ध्यान भी स्केंदेना पड़ेगा आपको आसानी से नहीं उपाएगा क्या रहें मैट्रिक्स है मैट्रिक्स आपको गिवेन ए 004040 400 इज आ तो सबसे पहले आपको क्या करना है आपको और आपके पास चार ऑपसन है बहुत आध्यान से इसको समझें मैं आपको अच्छे से इसको खुलियर करूंगा ठीक और भी एक्जाम पस्पूंगा स्क्वाइर स्क्वाइरес के बात थोड़ेंब के लिए इसके बाद में थोड़ा व्यколप करेंगे अभियक्व सुन्ददे की impaired कि आप इसमें जो मैट्रिक्स आपको पीवन है मैट्रिक्स पी है किया रह habilu यह उनको छोड करके बाखी सारी इंट्रीज को जीरो करना होता है अब आप देख पा रहे होँगे पटा इसमें यह जीरो है ही नहीं है और अगार इसमें में डायगणाल की बात करा है तो कोई दिक्तत नहीं है इसमें यह दूनमें जीरो मोई होते ह्ति होती तो इसका अगर मतलब ठांप helemaal मैट्रीक्स नहीं है डायगनल मैट्रीच की टैपनिशन होती है कि में डायगनल एलिमेंट को छोड़ करके बागी सारे एलिमेंट क्या होते हैं तो इसका मतलब है कि यह वाला और यहां से अग्जाम्पल की बात करें जिसे ले लिए कि नियुक्त इन में क्या होने चाहिए आपके यहां से बहुत सारे म सकता है अब हम लोग आते हैं इनित मैंट्रिक्स संहीं तो इनित मेंट्रिक्स में बताया आगया कि जो आपके में डाइगनल एंट्रीज है वो यूनिट होना चाहिए और बाकि सारे के सारे अलिमेंट क्या होने चाहिए जीरो लेकिन यह सारी सारी कंडिशन स्कॉर मेट्रिक्स पर होती है मेरी बात ध्यान से देना तो अगर मैं इसकी बात करूं तो इसमें जो में डाइगन है नहीं तो इसका मतलु यह भी ओप्सन पाइगा यह अप जो कि तो किरान ऊंटाइब क्लम में बता आ गया कि नंबर रोंज लंबर रहोंगत इसका आप समझ में अगा मैंने सारे यह का सदीक में मेट्रिक्स क्या होती इसको भी बताया गया और देनाव डीज बताया गया ठीका ना चलिए अब हमनों नेक्स नेक्स कोश्चन की बात कर लेते हैं देखो बिटा किया है बहुत आसान के एक यह बिलकुल आपकी डैपनीशन है मैंने बताई ती इस से फिर बाले क्लास में लेक हम दो मेट्रिक्स को इकवल मेट्रिक्स तब कहते हैं मैंने दो केस बताया थे कि आपके इसमें दो कंडिशन थी सब से पहले दोनों को आअदर जो है वह वेटा सेम होना चाहिए कि और उसके बाद में दूसरा मैंने कि treat corresponding element कि corresponding कि अगर कोई दो मैट्रिक्स है और इक्वल है तो इस केस में उनका और सेम होगा और कि इन्होंने बताया कि इफ दे आर्धा और एंड फार आई जो टू ले लिया और मैंने यहां पर जो जे है उसको मैंने थ्री ले लिया है तो इसका मतलब अगर आपको निकालना हो तो इसका मतलब पहला वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा इनकरेक्ट हो जाएगा सेकेंड ऑप्शन में क्या एक सेकेंड ऑप्शन देख लिजिए अब देखो बेटा क्या है अगर मैंने आई को बन लिया और जे को मैंने टू लिया इसका मतलब और इदर कितना जाएगा अब देखो हाँ आगया आगया बस इसी की तो हमें जरूरत थी कह रहें करस्पॉंडिंग एलिमेंट सेम होने चाहिए तो करस्पॉंडिंग एलिमेंट सेम हो रहा है एक और उसके बाद में सेम होने चाहिए तो यह वाला ऑप्सन आपका क्या हो जाएगा अब आप कहेंगे ऑप्सन नंबर जो थार्ड और फोर्ट है वो सही क्यों नहीं है उसके बारे में भी हम डिसकस कर लेते हैं अब आप इसको देख लीजिए निगेटिव की बात कर रहा है तो निगेटिव त उसका कर रहा है किस तरीके से करतें किस तरीके से इसको सही बताते हैं और यह अच्छा कोस्ञट की बात कर यहां पर एक मेट्रिक्स मतलब हमको two मेट्रिक्स गिवलन है और दोनु मेट्रिस्टां क्या करना है अब यह आधि अधिक चीज़ बता दू मैने इससे पहले वाले लंट्चर में बताया था वेटा एडीशन on अग्याना मैट्रिक्स को एड किया जाए मतलब उनका एडीशन किया जाए या फिर उनका सब्ट्रेक्शन किया जाए इनके लिए जो कंडिशन होती है पहला दोनों के लिए और जो है वह सेम होना चाहिए और जो सेकेंड है सेकेंड है सेकेंड कुछ नहीं है और क्या होना चाहिए सेम होना चाहिए एक ही कंडिशन है और अगर सेम है और सेम है तो उन मैट्रिक्स को हम लोग प्लस भी कर सकते हैं और माइनस भी कर सकते हैं हम आपको एक चीज़ और है हम मल्टिप्लिकेशन के बारे में नहीं कहा रहे ह सिर्फ एडिशन और सब्च्छन की बात कर रहा है तो बहुत भी आसान कोश्चन है इसका बार कितना है आप दीख पा रहे हुँगे इसका जो ऑडर रहे है तू क्रॉस थ्री तो क्रॉस थ्री आर्ट क्यों है तो लाइन को करेंगे तो लाइन में और इसका मतलब क्या होगे तू प्लस थी इसका इलिमेंट को लिया जाता ए इसメंप कितना है तो हमारा आंसर जो आएगा वो ये कितना जाएगा रूट 3 प्लस टू आजाएगा उसके बाद हम पर पर कितना है आपका वन है यहांपर एलिमेंट क्या है 5 है 5 तो इसको लिखेंगे 1 प्लस अंडरूर 5 हो जायेगा उसके बाद यहां माइनस बन्स बन और प्लस बन क्या जायेगा सब्सक्राइब करेंगे तो आंसर कितना आएगा और जीरो प्लस बसक्राइब है लेकिन आइसा कुछ नहीं है कि यही कोशन आपके एक्जाम में मिलेगा अब माले इसमें उन्होंने कह दिया कि बहुत सारी कोशन इस तरीके से फ्रेम हो सकते हैं ध्यान रखें बिल्कुल कोशन पर ना जाएंगे यही कोशन आया इसा नहीं अब देख लिए अब देखिए रूट 3 प्लस 2 यह 2 प्लस रूट 3 तौ देखिए और नोंबर क्या होगा इसमें गया है इनकरेक्ट है आप देखी सकते हो यहां क्या रूट 5 तो है नहीं इसमें कोई बहुत बढ़ी बात नहीं नहीं अवागा यह तो बैसे एक एंसल हो गया कि नहीं इसका ओर्डर भी यहां तो चेक करना पड़े चलिए कि ओ हो बड़ा एक्जामनर का मज़धार को सब्सक्राइब कि इसमें कह रहे हैं तब वैलू आओ हमने आपको बताया था कि अगर किसी भी मैट्रिक्स में कि सभी नंब्र की मल्टिक्लाई करें किसी वी अलिमेंट की मिल्टिक्लाई करें तो सारे अलिमेंट के साथ ऐसा होता है सभी आपका निकालता है तुप सब्सक्राइब करेंगे तो क्या जाएगा माइनस साइन थीटा इंटू कॉस्ट थीटा उसके बाद देखर आपका कितना जाएगा साइन थीटा इंटू क्वास थीटा और यहां क्वास थीटा इनटू क्या जाएगा साइन थीटा इसज माइनस को पहले रिख दिया मैंने साइन थीटा इंटू क्वास थीटा शाइन थीटा इंटू साइन थीटा बीटा क्या आप जाएगा साइन स्कॉय थीटा दोनों को ऑडर सेम है हम लोग इसके कर्सपॉंडिंग को प्लसपोंड होता है आपको पता है लेकिन में फिर भी बाड लिख दे रहा हूं अब अब देख पार होंगे माइनस स्पार थी तर प्लस साइन गॉर्य प्लसलों को प्लस करेंगे दो एक दोनों को प्लस करेंगे मायने सो प्लस मायने मैंश हो जाएगा तो आपका आंसर क्या जाएगा जिरो जाएगा इधर और इसको भूण का है नहीं लिखा रहें तो इसका मतलब है आपस्ति मेट्रिक्स करें बड़ी परिशाहलेगे है आपकी unit matrix हो गई identity matrix हो गई और इसका order कितना है और बिल्कुद बता सकते हैं तू ख्रॉस्ट तू अर्डर के matrix हो देख लिए इसमें क्या option सही है आपका यह वाला option है अब आसान है आप देख पार है हमें प्रॉशन चलिए हम लोग निक्स्क्रॉशन की बात कर लेता है करें है आपको क्या वेटा बताना है एसक्वाइर बताना है अवाप करेंगे इससे प्रीवेस classes में हमने आपको बताया था कि 2 matrix की multiplication हम लोग कैसे करते हैं थो matrix की multiplication कैसे करते हैं आपको उसके बादें में discuss करना थेकर ना चलो तो A into A next to say A square यहां में लिख दे रहा हूँ ना चले अब मेरा बहुत ध्यान से देखें क्या है 1 0 0 0 1 0 A B minus 1 है ना सेम इसी से multiply करने 1 0 0 0 1 0 A B minus 1 अब देखो पेटा कैसे multiply हम लोग करेंगे ध्यान से देखें क्या होता है first row first column है ना first row first row first column की multiply करता है तो क्या जाएगा 1 into 1 plus 0 into 0 फिर आजाएगा 0 into A फिर first row second column है ना first row second column आ जाएगा तो 1 into 0 0 into 1 और इदर आपका 0 into B आ जाएगा फिर क्या लिविटा लेना है first row third column लेना है तो first row third column के लिए 1 into 0 plus 0 into 0 और plus 0 into क्या जाएगा minus 1 हो जाएगा ना इसी तरीके से second row first column second row second column second row third column है तो हम लोग क्या करेंगे इविटा आपका जाएगा अगर आप इसकी बात करेंगे 0 into B हो जाएगा ना 0 into B हो गया उसके बात में बात करेंगे 0 into 0 into 0 into 1 into 0 और उसके बात में आपका जाएगा अब इसकी बात करेंगे आप इसकी बात करेंगे आपने इतनी मिल्टिप्लाइगा लिए अब तो हो जाएगा अब इसकी बात करेंगे आपने इतनी मल्टिप्लाइगा लिए अप तो हो ही जाएगा आप तो कोई प्राव्लम में देखो कैसे आएगा विटा एक 1 into 1 बन हो गया 0 into 0 तो आपका फाइनली क्या जाएगा यह बन हो जाएगा उसके बाद वन इन्टू जीरो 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 इन्टू बन जीरो जाएगा इधर केजाएगा इधर आपका सुसट बेलत प्रास के स्टूडेंट हो तो से बीटील तो क्राव्ल शीरो हो जाएगा 11 इधर जाएगा 20 अमौग कर तोular के बन हो Χासिवीरा गया अब धुब il जीरो हो जाएगा जाएगा ईहां Tello जैक्शिंप क्राइव thou a जाएगा है इसके बार मिएंस से इंट आपका कितना है इल्ट पी माहिनस बी है ओ डेके 100000001 अहीं है है ना तो क्या हो है है ingredientional Transo तो ऑफके समझ में होगा कि कि अच्छा नवाले हैं झोवी वीडियो को देख रहे हैं इस question को फुद से solve करेंगे यहीं पर क्या गरेंगे जो प्रोष्ञन आपको दिया गया है इस question को आप फुद से solve करेंगे जानते हैं तो यहां से आपको क्या हो जाएगा के की वैलू आपको आसानी से निगाल सकता है और एक एक बहुत थोड़ा सा बिल्कुल जो है वीडियो आपके बली है बहुत वेडिफीशल होने वाली है और हम लुग क्या करेंगे अब जो भी स्टुडेंट जो भी स्टुडेंट आयाइटी आयाइटी जे या फिर NDA या फिर या फिर दियू किसी की भी प्रेपरेशन करना चाहते हैं उनके लिए बहुत बेनिफिशियल वीडियो आने वाली है किस तरीके से हम लोग कोशन को सौटकट टाइप से करेंगे और आपको सौटिक्स बताई जाएंगी बहुत अच्छे-च्छे कोशन्स आपको कराया जाएंगे जो आयडी जे में आय हुए है उनको बताया जाएगा तो हम लोग क्या करेंगे टॉपिक वाइस डिसकस करने वाले हैं और आपको बहुत सारे कोशन्स में बताया जाएंगे तो आप हमारे साथ इसी तरीकी से जूड़ रही है आपको बहुत कुछ मिलने वाला है और हमारी बहुत प्लानिंग है कि आपको बहुत बहुत बैतर प्रोवाइड कराया जाएगा ठीक ना तो आई होप कि आज का क्लास आपके समझ में आया होगा आप बहुत क्लास को देख करके इसी तरीके से आप हमारी क्लास को देखते रही है और उसका लाफ लेते रही है आपको बहुत फायदा होगा, आप और इसके objective questions हम लेकर के आएंगे, और इसके और भी जो topics बचे हुए हैं, जैसे किसी भी matrix का transpose कैसे निकालते हैं, है ना, transpose के basis पे क्या-क्या properties बन सकती हैं, वो आपको बताया जाएगा, किसी भी square matrix को हम लोग, जो है, किस तरीके से हम लोग break कर सकते हैं, आपको बताया जाएगा कि symmetric और इसक्यू symmetric matrix का हो जाती है, है ना, तो एक सी बहुत सारी properties और बहुत सारे topics आपको बताया जाएगे, बहुत इंट्रेस्टिंग, ठीक है, हमारे साथ जुड़ रही है, वीडियो अच्छी लगती है, तो लाइक करिए, शेर करिए अपरे दोस्तों में, हाना, दोस्तों, और बाई-बाई, टेक केर, वानाइश चाएगे,